चलो भाई, welcome to nishtha। अच्छा लगा? चलो। <laughs> लास्ट क्लास में हम ये इधर कैसे आ गया, LCM HCF पढ़ रहे थे, तो उसका सेकंड पार्ट करते हैं। अच्छा, चैनल को सब्सक्राइब भी करवा दिया करो आप लोग भी, और ये भी है ना, मैं बोलता नहीं हूँ। कल मेरे को उन्होंने बोला सर आप बोलते नहीं हो, लाइक एंड सब्सक्राइब। तो मेरे को, मैं कहा मेरे को अच्छा भी नहीं लगता ज़्यादा ये बोलना, अपना काम पढ़ाना है तो पढ़ाते हैं। LCM HCF के जो लास्ट क्वेश्चन छोड़ा था उससे शुरू करते हैं। अब क्वेश्चन पढ़ो क्या है, पाँच डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर है जिसको आठ, बारह, सोलह से डिवाइड करें तो रिमाइंडर आना चाहिए हर केस में कितना, तीन इन ईच केस। ये क्वेश्चन मैं कराता हूं। दो चीजें हैं क्वेश्चन में, कितने डिजिट का नंबर है और क्या है, पाँच डिजिट का सबसे छोटा नंबर, पाँच अंकों का। वैसे क्या होता है, है ना, सबसे छोटा क्या होगा, दस हजार। सबसे बड़ा क्या होगा, ये सबसे बड़ा है, इसमें एक और ऐड कर दूंगा तो डिजिट बढ़ जाएगी, इसमें से एक और माइनस कर दूंगा तो एक डिजिट कम हो जाएगी। तो पांच डिजिट का सबसे छोटा नंबर तो हो गया ये। अब इसने कहा इस नंबर को डिवाइड करना है आठ से, रिकॉर्ड हो रहा नहीं हो रहा, हो रहा, बारह से और सोलह से, शांत हो जाओ। तो इनका क्या लोगे आप, LCM कितना आया, फोर्टी एट। तो जो नंबर फोर्टी एट से डिवाइड हो जाएगा वो इन तीनों से भी हो जाएगा, आठ बारह सोलह यानी अड़तालीस से जो डिवाइड होगा इससे, तो इसको फोर्टी एट से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, क्योंकि फोर्टी एट से डिवाइड होगा तो इन तीनों से भी हो जाएगा। और वो स्मॉलेस्ट पूछा पांच डिजिट का, तो स्मॉलेस्ट हम लेके चले हुए हैं। दो पर गया तो नाइन्टी सिक्स, चार बच गया, ऊपर से एक, वैसे क्वोशेंट लिखने की जरूरत है भी नहीं, फिर एक और जीरो आ जाएगा, आठ पर जाएगा, ठीक है, आठ आठ चौसठ, बत्तीस और छः अड़तीस। अच्छा एक बात बताओ, ये सोलह रिमाइंडर बचा है। अगर ये सोलह रिमाइंडर मतलब सोलह ज़्यादा है, अगर इसमें से सोलह हटा देता तो ये पूरा डिवाइड हो जाता। ये बात समझ में आती है? सोलह बचा मतलब सोलह ज़्यादा है। अगर मैं इसमें से सोलह हटा देता तो ये पूरा डिवाइड हो जाता, पर मैं इसमें से एक भी हटा दूँगा तो दस, ये जैसे दस हज़ार है तो ये नौ हज़ार नौ सौ, तो पाँच डिजिट नहीं बचती, कितने डिजिट हो जाती? चार। तो मैं इसमें से कुछ हटा नहीं सकता। तो सोलह ये ज़्यादा है, पूरा डिवाइड होने के लिए सोलह को अड़तालीस बनाने के लिए कितना और जोड़ना पड़ेगा? इसमें बत्तीस और जोड़ना पड़ेगा, तो ये अड़तालीस बचता तो पूरा डिवाइड हो जाता। तो मैं कहूँगा पाँच डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर जो इनसे डिवाइड हो जाएगा सबसे, वो होगा, अब रिमाइंडर कितना चाहिए हर केस में, तो इसमें तीन और क्या हो जाएगा? बोलो ये बात सही है? किसी को ना समझ में आया तो भाई पूछ लेना, ठीक है। स्मॉलेस्ट बोला तो आपने दस हजार लिया, लार्जेस्ट बोलता तो आप double nine double nine nine ले लेते, ठीक है। इनसे डिवाइड होना चाहिए तो इनका LCM से डिवाइड होना चाहिए। LCM से डिवाइड करा तो लास्ट में कितना बचा? सोलह। या तो सोलह हटाना पड़ेगा, हटाओगे तो पाँच डिजिट नहीं बचेंगी, या उसमें क्या ऐड कर दिया? बत्तीस। सोलह और बत्तीस अड़तालीस हो जाते ना, फिर पूरा डिवाइड हो जाता। आपने बत्तीस ऐड करा तो ये पूरा डिविजिबल नंबर आ गया। रिमाइंडर कितना चाहिए? तो, तो इन और ऐड कर दिया, हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सेम आपके लिए कर दो। अब देखो क्या पूछा, ध्यान से देखना। Find the sum of digits, अंकों का योग बताना है। एक छोटी सी लाइन ऐड करिए, करो। छह डिजिट का नंबर है, पाँच बारह पंद्रह से डिवाइड करो और remainder in each case should be two. ठीक है, छह डिजिट का पहले तो इसको डिवाइड करना है पाँच से, बारह से और LCM कितना आएगा? लघुत्तम समावर्त आया साठ। छह डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर कितना होगा? अब इसको क्या करोगे साठ से? मैं क्वेश्चन नहीं लिख रहा, साठ आया, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ, एक जीरो दो जीरो एक और चालीस आ जाएगा। लास्ट में कितना बचा? या तो चालीस इसमें से हटाओ, अगर आपने चालीस हटाया तो डिजिट कितनी हो जाएंगी? पाँच। साठ लाने के लिए या तो जीरो आना चाहिए ना यहाँ पर, चालीस हटाओ या साठ कर देंगे तब भी तो जीरो हो जाएगा, पूरा डिवाइड तभी तो होगा साठ से, तो आपको बीस और ऐड करना पड़ेगा। तो आपने लिखा प्लस बीस, ये स्मॉलेस्ट नंबर है जो पूरा डिवाइड होगा। रिमाइंडर कितना चाहिए? सम ऑफ डिजिट कितनी आ गई? इसने पूछा डिजिट का sum, one plus zero plus zero plus zero plus two plus sum of digit आ गया पाँच, हो जाएगा। तो स्मॉलेस्ट नंबर बोले, लार्जेस्ट बोले, हाँ अगर ये लार्जेस्ट होता तो ऐड नहीं कर सकते, उसमें ऐड करते तो डिजिट बढ़ जाती, उसमें माइनस करना पड़ता। देखो क्या लिखा है, सतहत्तर, एक सौ बावन और दो सौ सत्ताईस को किस बड़े से बड़े नंबर से डिवाइड करें? सतहत्तर, एक सौ बावन और दो सौ सत्ताईस को किस बड़े से बड़े नंबर से डिवाइड करें कि जब रिमाइंडर हर केस में क्या आए? बड़े से बड़ा नंबर बताना है। देखो क्या करना है, मैंने कहा सेवेंटी सेवन, वन फिफ्टी टू और टू टू सेवन, इनका डिफरेंस देखो कितना है, इनका डिफरेंस और इनका डिफरेंस वन फिफ्टी। आपको इनका गैप देखना है, गैप कितना है। तो क्या क्या आया? सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव और वन फिफ्टी, और इनका ले लो HCF, कितना आया? यही आंसर होगा।
पहले दो का, फिर इन दो का और इसका क्या लेना है? गैप। गैप लेके उनका क्या लेना पड़ेगा? एचसीएफ ही सबसे लार्जेस्ट नंबर होगा, जो डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर हर केस में क्या आएगा? सेम। देखो पिचहत्तर से सतहत्तर को डिवाइड करा कितना बचा? डेढ़ सौ को करा तो एक सौ, डेढ़ सौ जाए ना, एक सौ बावन और दो सौ पच्चीस आया, फिर भी क्या बचेगा? तो ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा कर दोगे? करो तो अगला। क्या है भाई? फोर्टीन। क्या आया? फोर्टीन पक्का। नंबर है वन ट्वेंटी, वन नाइन्टी और टू सेवेंटी। इनका गैप कितना है? इनका गैप कितना है? और इनका गैप कितना है? आपने ये लास्ट वाला नहीं लिया। सेवेंटी, एट्टी फोर, एच एफ कितना आया? मैक्सिमम कॉमन कितना आ रहा है? दो आया। चौदह पंजे सत्तर, चौदह छिक चौरासी और चौदह की ग्यारह से दो कहाँ से आया? सही है, कर दोगे? ऐसा ही आना पेपर में, ये, ये वाला नहीं तो वो वाला डिजिट चेंज होके आ जाएंगे, मिलेंगे ऐसे ही। चलो पीछे शांत। दो नंबर का सम छत्तीस है, कोई दो नंबर है, सम छत्तीस है, इसका LCM एक सौ पाँच है, HCF है तीन। इनके रेसिप्रोकल्स का सम बताना है। रेसिप्रोकल्स समझते हो? जैसे मैंने दो नंबर ले लिए एक्स और वाई, तो इनके रेसिप्रोकल्स का सम का मतलब हुआ वन अपॉन एक्स प्लस, ये बताना है। तो पहले इसको सोल्व करते हैं। देखो क्वेश्चन क्या दे रखा, दो नंबर है, उनका सम है थर्टी सिक्स, LCM एक सौ पाँच है, HCF तीन है, रेसिप्रोकल्स का सम बता दो। रेसिप्रोकल्स का सम ये आएगा ना अगर नंबर ये माने तो, इसको क्या लिख सकते हो आप, ये तो आएगा। तो सम तो आपको पहले ही दे दिया उसने, कितना है, और दो नंबर का प्रोडक्ट क्या होता है, देयर LCM इनटू, तो दोनों चीज तो दे रखी है, सही है। अच्छा इसको दूसरे तरीके से डिटेल से भी होता है ये, एक नंबर को माना थ्री एक्स, दूसरे को माना थ्री वाई, आगे करेंगे इन चीज़ों को, क्योंकि वो थ्री एक्स और थ्री वाई क्यों मानते हो, इनका HCF क्या है तीन, तो HCF तीन होने का मतलब दोनों में से तीन तीन कॉमन आया है, तो यानी दोनों तीन तीन के मल्टीपल हैं। तो एक नंबर को मानोगे तीन एक्स और दूसरे को मानोगे तीन वाई, वहाँ से डिटेल भी आएगा ये, पर जब ऐसा कुछ पूछता तो इसमें करने की जरूरत होती नहीं है। हो जाएगा। अगला करो, अब तो तुम फटाफट कर दोगे। ये पेपर में आए हुए क्वेश्चन है। वाह भाई, आप क्या लिखोगे, इनका सम बावन और LCM और HCF का क्या कर दोगे, प्रोडक्ट, आंसर आएगा थर्टीन बाई, इतना ही करना होता पेपर में, समझ तो लिया ये कहाँ से आया कैसे हुआ। अगला क्वेश्चन पढ़ो, दो नंबर्स का सम है फोर्टी, HCF है आठ, how many pairs of these numbers are possible, ऐसा पूछा है। ऐसे कितने नंबर के पेयर बन सकते हैं, अगर सम करो तो अड़तालीस आए और उनका HCF कितना आए, आठ आए, कितने हो सकते हैं ऐसे नंबर, जैसे कोई लिखे छत्तीस और बारह, बत्तीस और सोलह, ऐसा कुछ, कितने नंबर पॉसिबल है ये पूछा है। क्वेश्चन समझ में आया? एक मैं कराता हूं, नेक्स्ट आप करना। दो नंबर है उनका सम है अड़तालीस और HCF आठ है, तो मैं लिख सकता हूं एट एक्स प्लस, बात मत करो, ये लिख सकता हूं। अब मैंने एट एक्स एट वाई क्यों लिया, क्योंकि एच सी एफ कितना है, और इस बार पेयर पूछे कितने पेयर पॉसिबल हैं। यहां तो कोई डाउट है? एच सी एफ क्या होता था, जो ज़्यादा से ज़्यादा दोनों में से कॉमन आ जाए, और मैं दोनों में से कॉमन ले रहा हूं तो दोनों उसके मल्टीपल मिलेंगे ना, उसके गुणज मिलेंगे। तो आप यहां से लिखोगे x प्लस वाई की वैल्यू कितनी आएगी, छः। बोलो अब ऐसे कितने पेयर बन सकते हैं जिनका सम छः आए? आप कहोगे x को एक ले लो और y को, x को दो ले लो y को, x को तीन ले लो y को, बस यही है, इसके अलावा तो नहीं होंगे। ऐसे ही करते चलना, कभी पेयरिंग एक को मिनिमम ले लो तो दूसरा मैक्सिमम आ जाएगा, एक को बढ़ाते जाओ दूसरा घटते जाएगा। तो इसका आंसर कितने पेयर आएगा, यानी x की जगह एक की वैल्यू रखो। देखो कैसे कह रहा है, x को एक, तो मैंने लिखा आठ एक्स प्लस आठ वाई, आठ और चालीस है ना, अड़तालीस हुआ, एच से भी आठ है, ऐसे वैल्यू रखोगे तो हो जाएगा। तो कितने पेयर आंसर आएगा, एक। कितना आएगा, कितना आएगा? ये दोनों पेयर होंगे ही नहीं। क्यों नहीं होंगे, करके देखो, बोर्ड पर देख लो एक बार। एट एक्स की जगह कितना रखा और वाई की जगह सोलह, और चलो सम तो अड़तालीस आया पर एच सी एफ तो सोलह आ गया। तो इसमें को प्राइम नंबर लेने होते हैं, को प्राइम स अभाज्य संख्याएं, को प्राइम स अभाज्य संख्याएं, ये लिखा होता होगा। मतलब जिन दोनों में एक के अलावा कोई भी कॉमन ना आए। जैसे इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा था, एक, तो ठीक है। इनमें कॉमन कितना आ रहा था, तो एच से भी डबल हो गया। इनमें कितना कॉमन आ रहा है, तो एच से भी ट्रिपल हो जाएगा। तो ये दोनों पेयर नहीं ले सकते, सिर्फ आंसर क्या आएगा, एक पेयर आएगा। बात सही है। को प्राइम स अभाज्य संख्याएं जिनमें कॉमन सिर्फ एक आए। अगला तुम्हारे लिए करो, हो जाएगा ना।
भाई एच सी एफ छः है तो नंबर क्या मानोगे? सिक्स एक्स और सम कितना है? तो x जमा वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, है ना? छः को मुना के कट जाएगा तो कर लोगे। अब ऐसे पेयर रखो, कौन कौन से हो सकते हैं? मिनिमम से शुरू करो, एक ग्यारह, दो तीन नौ, सीक्वेंस चलेगी ना, चार पाँच छः और ये टोटल इतने पेयर पॉसिबल हैं, पर को प्राइम होना चाहिए, कॉमन कुछ ही नहीं आना चाहिए एक के अलावा। इसमें कितना कॉमन आ रहा है? इसमें, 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 इसमें और इसमें, तो ये दो ही पेयर बाकी हैं, सही है। अब इसमें दिक्कत क्या है, अगर बहुत बड़ा आ गया ना, जैसे मान लो ये सम आ जाए यहाँ पर दो सौ अड़तालीस, फिर तो पंगा ही क्रिएट हो जाएगा। अरे ऐसा आता नहीं है फिर, क्योंकि वो पूरा लिख के ही देखना पड़ता है। दो सौ अड़तालीस के तो बहुत सारे कॉमन फैक्टर बन जाएँगे, तो आता नहीं है, डिजिट सिंपल ही आती है। चलो एक और हो गया, आपको पता ही नहीं चल रहा है, हर दो क्वेश्चन में एक टाइप खत्म कर रहे हो। धीरे धीरे मैं बोलूँगा LCM HCF खत्म हो गया है। Sum and difference of LCM and HCF, पहली लाइन क्या है? लघुत्तम समावर्त्य और महत्तम समावर्त्य को एक बार जोड़ा गया, जोड़ा गया तो कितना आया? एक बार लघुत्तम समावर्त्य में से महत्व को घटाया गया, कितना आया? दो चीज होगी। अगर इन दोनों नंबर का सम कितना है? दो सौ छियानवे, लार्जेस्ट नंबर बता दो क्या होगा। देखो दो, कोई दो नंबर हैं, दो नंबर हैं, उनका एलसीएम और एचसीएफ निकाल लिया आपने। जब LCM और HCF को जोड़ा तो पाँच सौ छियानवे आ गया, बानवे, और LCM में से एचसीएफ को घटाया तो कितना है? पाँच सौ। दोनों नंबरों को जोड़ा तो दो सौ छियानवे। बोला बड़ा नंबर कौन सा ये बता दो। क्वेश्चन समझ में आया? चलो ठीक है, मैं LCM को मान लेता हूँ एल और HCF को मान लेता हूँ, दोनों को जोड़ते हैं और दोनों को बोलो पाँच सौ पाँच सौ जोड़ दो, टू एल आएगा ना, कितना आया जोड़ने पर? सेवेंटी, हज़ार दस या ग्यारह सौ, ग्यारह, ऐसा ही आया होगा ना, दस दस रे ग्यारह, दस रे ग्यारह।
पाँच सौ पाँच या पचपन, यह आ गया LCM, एल की वैल्यू आ गई ना, यहाँ रख लेते हैं पाँच सौ पचपन माइनस एच, एच की वैल्यू क्या आएगी, एच सी एफ आ गया सैंतीस, दो चीज़ें आ गई हैं। अब एच सी एफ सैंतीस है, इसका मतलब क्या हुआ, दोनों सैंतीस के क्या होंगे, होंगे नहीं होंगे, बोलो भाई। और इसकी वैल्यू कितनी है, दो सौ, एक्स प्लस वाई, सैंतीस से दो सौ छियानवे को डिवाइड करो आठ पर, एक्स प्लस वाई की वैल्यू आ गई आठ। अब फिर अगला एक स्टेप और रह गया है, इनके क्या क्या पेयर बन सकते हैं। पेयर बनाओ, एक और, दो और, तीन और, चार और। अब इनमें से कौन सा पेयर लोगे? आप एक चीज को चेक करोगे कि इनका एचसीएफ तो सैंतीस आना चाहिए, तो सैंतीस तो आएगा किसमें, जब कॉमन मल्टीपल एक ही होगा, तो इसमें मल्टीपल कौन सा बन रहा है, एक ये, और कॉमन मल्टीपल एक इसमें बन रहा है, ये तो दोनों हो गए बाहर। अब एक चीज और चेक करनी है कि इनका सम आना चाहिए कितना, दो सौ छियानवे, और LCM आना चाहिए पाँच सौ बानवे, और एचसीएफ तो सैंतीस है ही। अब वैल्यू को दूसरी वाली को पुट करके देखो, तीन और पाँच को आपने लिखा सैंतीस का तीन और सैंतीस का ये एक सौ ग्यारह, डेढ़ सौ, एक सौ पिचासी, ठीक है। अब इनका एचसीएफ निकालो, एचसीएफ कितना आया और LCM देख लो, इसका LCM निकाल के देखो, एचसीएफ तो ठीक है, इसका LCM निकालो, सैंतीस गुणा तीन गुणा पाँच, कितना, वहाँ कितना है, LCM कितना है, ठीक है, और यहाँ पर इसका इसका LCM, इसका LCM तो सैंतीस सत्ते हो जाएगा दो सौ। तो ये, ये पेयर भी क्या हो गया है, वन और सेवन वाला था ना ये, तो कौन सा आया लार्जेस्ट नंबर? बात समझ में आई क्या था? देखो आपको ये तो समझ में आ गया कि HCF तो होगा उसी में जिसमें को प्राइम बनेगा, तो HCF के अकॉर्डिंग तो दो सेलेक्ट हो गए, एक सात और तीन पाँच। पर जब LCM चेक करने जाओगे तो LCM चेक करते टाइम एक और सात में सात वाला ही तो LCM बनेगा, एक वाला तो एक ही है LCM लेते टाइम, सात वाला ही LCM बन रहा है, सात वाले को मल्टीप्लाई कर रहे हो तो LCM ही दो सौ उनसठ बन रहा है, और वहाँ LCM कितना आ रहा है, तो ये पेयर भी, तो आंसर आपका आएगा एक सौ पिचासी और एक सौ ग्यारह, दो नंबर ये है जिनका LCM HCF सारी चीज़ें सेटिस्फाई होंगी। थोड़ा ज़्यादा लग रहा तो कोई नहीं, एसएससी वगैरह में ऐसे ही आते हैं, ठीक है। चलो ये, ये बाद में तुम ही कर लेना, अगला कराता हूँ। चार नंबर है, उनका LCM एक सौ चौबीस और HCF कितना है चार। चार नंबर का HCF चार है, LCM एक सौ चौबीस है। इन चार नंबर का प्रोडक्ट बताना क्या होगा। चार नंबर है, HCF क्या है, तो चार नंबर क्या ले लेते हैं हम, आप ऐसे लो चार एक्स, चार वाई, चार जेड और चार, ये ले लिया मैंने, क्योंकि HCF चार है तो चार का तो मल्टीपल आएगा ही। अब इनका LCM निकाले, देखो क्या आएगा। LCM क्या होता है, कॉमन तो चार ही था, यही तो होगा इसका LCM, चार एक्स वाई जेड के, चार तो कॉमन आ गया है। हम कॉमन तो निकालते हो ऐसे भाग कर करके, जो कॉमन आया और बचे हुए की मल्टीप्लाई, कॉमन की मल्टीप्लाई एक बार होती है। और ये किसके बराबर आना चाहिए, तो मैं लिख सकता हूं एक्स वाई जेड के की वैल्यू इकतीस। और इन चार नंबर्स का मैंने क्या पूछा है, प्रोडक्ट। तो आप प्रोडक्ट करो इनका, आप लिखोगे four x four Y four Z, तो ये चार कितनी बार आ गया, और एक्स वाई जेड के, फोर की पावर फोर और एक्स वाई जेड के जगह क्या रख सकता हूँ, ये आया, सही है। अब इसका शॉर्टकट क्या बन गया यहाँ से, इसका बना HCF into LCM, HCF में एन माइनस वन। देखो एचसीएफ क्या था, चार, LCM कितना था, और ये इसकी पावर होगी तीन। चार क्या था टोटल नंबर ऑफ, ये नंबर्स में से एक माइनस हुआ है। देखो ये क्या आया यहाँ पर एक सौ, अगर इसको एक सौ चौबीस लिखना हो तो कैसे लिखा जाएगा, चार की पावर तीन और एक सौ चौबीस, एक चार अंदर चला जाएगा ना। तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन आता है, मैं मान लो कितने भी नंबर दूँ, जितने नंबर, मान लो सात नंबर होते तो सात माइनस एक छः, एच सी एफ की पावर छः इंटू LCM, ये उन नंबर्स का क्या आ जाता है, प्रोडक्ट। ठीक है, बुरा लग रहा है, आ रहा है समझ में? एडवांस में थोड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी, दिमाग के ढक्कन खोलने पड़ेंगे। अगला तुम कर दोगे सारे, और दोनों मेथड से करना, डिटेल भी और शॉर्टकट भी। अरे अगला है ही नहीं ऐसा, हटा ही दिया। चलो मैं बोल गया दूँ, चलो छोड़ो, अगला मैं बोलूँगा क्या। वैसे ये था कि चार नंबर का एचसीएफ तो है तीन और प्रोडक्ट है एक सौ सत्रह, नहीं LCM है एक सौ सत्रह, चार नंबर है, एचसीएफ तीन है और LCM एक सौ सत्रह, उसका प्रोडक्ट बता दो क्या आएगा। हाँ, हाँ, और सोल्व करके बताना। इकतीस सौ उनसठ। चार नंबर हैं, तीन उनका एचसीएफ है, एक सौ सत्रह उनका LCM है, उनका प्रोडक्ट बता दो क्या आएगा।
चार नंबर है, एचसीएफ कितना है? चार में से एक गया, कितना बचा? और LCM कितना है? तो twenty seven three one, paper में तो इतना ही करना है, हो जाएगा। चलो अगला, थोड़ा LCM HCF समझ में आ रहा है क्या फंडा क्या है? LCM लिस्ट बोलता है तो आप कभी भी लिस्ट स्मॉलेस्ट की बात आएगा तो LCM ले लेते हैं। HCF मतलब कॉमन ले रहे हैं, कॉमन ले रहे हो मतलब मल्टीपल है उसका, ठीक है। चार बैल हैं जो रिंग होती हैं, उनका इंटरवल है पंद्रह, बारह, पंद्रह, अठारह, बीस। मतलब कि क्या है, एक घंटी अभी बजी, फिर दोबारा से बजेगी बारह सेकंड के बाद, फिर बजेगी बारह सेकंड के बाद, दूसरी घंटी पंद्रह अभी बजी, फिर बजेगी पंद्रह सेकंड के बाद, फिर पंद्रह के बाद। मतलब कि इंटरवल कितने कितने सेकंड का है, बारह का, पंद्रह का, अठारह का और बीस का सेकंड है। सेकंड्स लिख लेना इसको। तो उसने कहा ये सारी एक बार शुरुआत में बजी एक बजे, तो बोल रहा पाँच बजे तक कितनी बार बजेंगी। क्वेश्चन समझ में आया? चारों घंटियों को एक बार इकट्ठा बजा दिया एक बजे, अब अगली बजेगी बारह सेकंड के बाद, दूसरी वाली पंद्रह के बाद, तीसरी वाली अठारह के बाद, चौथी वाली, और ये पाँच बजे तक ऐसे चलता रहा। तो इसने कहा एक से पाँच बजे तक कितनी बार ये एक साथ बजी हैं, एक कितनी बार एक साथ बजी हैं। देखो बारह, पंद्रह, अठारह, LCM बताओ क्या आएगा, एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी सेकंड में ये एक साथ बजेंगी। जब भी इन्होंने बजना शुरू करा, हर 180 सेकंड के बाद क्या बजेंगी, एक साथ। LCM का मतलब तो ये होता ना इकट्ठा हो गया जाके वहां पर। तो एक बजे से पांच बजे तक कितने घंटे हो गए, एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, चार से टोटल चार घंटे हो गए, फोर आवर्स। चार गुना साठ मिनट में ले लिया। और ये कितना है, तीन मिनट, किसी में ले लो तो आपके ऊपर है। तो टोटल इतना टाइम, और हर तीन मिनट में एक बार, एट्टी टाइम्स। अब ये दो चीजें होती हैं इस क्वेश्चन में, वो एक और पांच को इंक्लूड कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर इसमें एक को इंक्लूड करोगे तो कितना होगा, सो एक को इंक्लूड करोगे तो एक ही बार तो और बढ़ेगा, घंटा क्यों बढ़ेगा? एक को इंक्लूड करना मतलब जो पहली बार बजे उसको इंक्लूड कर लिया। हाँ, अभी हमने पांच को इंक्लूड कर लिया इसमें, दोनों साइड को इंक्लूड करोगे तो वो 81 आ जाएगा, और दोनों साइड को एक्सक्लूड करोगे तो 79 आ जाएगा। वो कहीं जो पहली बार बजाए वो नहीं काउंट करा, और लास्ट वाला तो 79, अगर दोनों को इंक्लूड करोगे तो 81। सही है
तो ये तो हमने पहले लिया नहीं, एक से पाँच शुरुआत फिर दूसरा स्टेप से शुरू।
क्या? देखो आप ये सोचो, हाँ सुनो ना, 180 सेकंड बाद से शुरू करा आपने, 180 सेकंड बाद का मतलब समझे, जब एक बार बजी थी वो तो छोड़ ही दिया, 180 बाद 3 मिनट से शुरू करा ना तो 80 आया है। ठीक है, तो चलो आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास से करेंगे। Thank you.